खून गईब का पीने में तो राम मंदिर या बाबरी का पक्ष नहीं मैं लाई हूँ घायल भारत चीख रहा है चीख सुनाने आई हूँ मैं आरक्षी खुश्बु चोहान केंद्रे रिजर पुलिस बल आज सदन की राय से असहमत होते हुए वक्तावी पक्ष में अपने विचार प्रस्तुत करूँगी महोदय दर्द हद से तब गुजरने लगता है जब मेरी आखों के सामने ताज पुलवामा छतिस गड़ में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के ढेर और कश्मीर की खून से सनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामने आते हैं उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा धिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है महोदय आप तो हमारा तिरंगा जंडा भी हमसे ये पूछने लगा है कि क्या बात है भारत आज कल फहराने से जादा मैं कफन में दफनाने के क्यूं काम आ रहा हूँ महोदय फिर्दय तो उस दिन फट गया जब बुड़ी मा अपने बेटे के चित्रों को देख कर बोली कि साहब आप तो भरती में एक इंच भी कम नहीं लेते मैं आधा शरीर कैसे ले लूँ महोदय आज इन मानवा धिकारों के कारण इन आतंक्यों के पंगलों की आकाओं की नाख्वनी हस्ती है और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है जब एक शहीद हुए जवान की विद्वा की वेदना चिक चिक कर ये कहती है कि प्यार भी भरपूर गया मां का सिंदूर गया नन्यनो निहालों की लंगोटियां चली गई छोटी छोटी बेटियों की चोटियां चली गई और आप के लिए तो एक आदमी मराहसाहब मेरे घर की तो रोटियां ही चली गई बहुत है किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहल करना सबसे ज़्यादा आश्यक है क्योंकि इतिहास गवा है कि पहल करके बड़े बड़े युद्धों के परिणाम बगल दिये गए हैं परन्तु आज मानवादिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंधे हुए हैं कि अपनी ड्यूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं क्योंकि महोदे भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का डर सता रहा होता है वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकरना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहे वो किसी निर्दोश को लगे, दोशी को लगे या ना लगे, परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए, यदि ऐसा हुआ, तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा, नहीं तिल का पार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी, और महोदे, मानवाधिकार के सेना के ऐसे मानवाधिकार का पालन संभाब नहीं महोदै आज सब्के निष्ठा के मार्ग पर चलते हुए भी हमारे देश का जवान इन आतंगवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसके राइफल से निकलने वाली गोली अगर टारगेट को आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हालात कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डालो जा रहा है अरे हमीं तो बुनियाद हैं आंत्र जब जेनि विस्पित्याले में एक देश द्रोही के द्वारा भारत तेरे टुकड़े होंगे अफजल हम सर्मिंदा हैं जैसे देश द्रोही नारे लगते हैं तो सारे मानवादिकार के ग्याता आकर उसके पक्ष में खड़े हो जाते हैं तभी तो क्या कहाता उस देश द्र प्रोदेश के वीर जवानों तमसिंग बनकर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसकनहिया के सीने में गार दो बहुत हैं अपनी बाणी को विराम की ओले जाते हुए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की ने एक प्रकरिया पर जहां पर जाता चरकों से शालों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोलों के आगे धर्टी के घोर गुहां से को एक सूरज ही हर सकता है क्योंकि एकम बंसे रक्षा के बले टम बंसी कर सकता है जैहिंद्च भारत